दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके, और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं, और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों, आज की जो ऐप है आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, पासपोर्ट सेवा के नाम से ऐप है। इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, ये ऐप बहुत amazing है और इस ऐप की मदद से मेरा पासपोर्ट सिर्फ 20 दिन में आ गया घर पर। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है कि ये सिर्फ इस ऐप की मदद से हुआ है, ये मैं कुछ स्टेप बताऊंगा जो आपको करने हैं अगर आपका पासपोर्ट आपको जल्द से जल्द चाहिए तो। ओके दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप नहीं करना है। आपको ये ऐप सबसे पहले इंस्टॉल कर लेनी है। आप चाहें तो वेबसाइट से भी जा सकते हैं, पासपोर्ट के नाम से ऐप, passport apply सबसे ऊपर गूगल पे सर्च कीजिए, सबसे ऊपर वेबसाइट इसी की आएगी। ओके दोस्तों, यहाँ पे आके जैसे ही एप्लीकेशन खोलेंगे आपको ऑप्शन दिख जाते हैं apply for fresh passport, police verification और सबमिटेड एप्लीकेशन। जो लोग सबमिट कर चुके हैं एप्लीकेशन वो सबसे नीचे जाएंगे, जो पहली बार अप्लाई कर रहे हैं वो फ्रेश पासपोर्ट पे जाएंगे। जैसे ही जाएंगे यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें भरने को मिलेंगी। यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं फ्रेश पासपोर्ट, नॉर्मल और अपने पेजेस का जो भी आपको ब्यौरा देना है दे सकते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सारी डिटेल, डिटेल यहाँ पे भर देनी है। सारी चीज़ें सही सही होनी चाहिए। ओके दोस्तों, डिटेल आपको सारी सही सही भरनी है जो आपके डॉक्यूमेंट्स में है। उसके बाद जैसे ही आप इसे सबमिट करेंगे ये आपसे पूछेगा एक डेट के लिए। वो डेट क्या होगी, वो होगी आपकी अपॉइंटमेंट डेट, जो कि आपकी होगी नियर बाय पासपोर्ट ऑफिस में। आपको वो भर देनी है। जैसे ही आप भर देंगे आपका ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा और जो डेट आप अपने हिसाब से सूटेबल होगी वही डेट के लिए आप अपॉइंटमेंट कीजिएगा। जैसे कि मैं बताता हूँ दोस्तों, मैंने आज से 20 दिन पहले, 21 दिन पहले अप्लाई किया था पासपोर्ट के लिए 3 तारीख को। आज है 24 तारीख। तीन तारीख, तीन तारीख को अप्लाई किया था और 4 तारीख की अपॉइंटमेंट थी। 4 तारीख की अपॉइंटमेंट के बाद कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम के बाद क्या, अगले ही दिन जब मेरा पासपोर्ट एक्सेप्ट हो चुका था, मेरे जो अपॉइंटमेंट वगैरह है सब फिनिश हो चुकी थी, 5 तारीख के लिए मुझे वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया गया था पुलिस में, पुलिस स्टेशन में, नियर बाय पुलिस स्टेशन में। ओके दोस्तों, और जैसे ही वो चीज़ सबमिट हुई उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद सबसे ज़्यादा टाइम लगा पुलिस वेरिफिकेशन में, जो कि जनरली लगता है, जिसके लिए लगे मुझे कम से कम 15 दिन। ओके दोस्तों, 15 दिन ही लगता है पुलिस वेरिफिकेशन के लिए।
बीस तारीख तक ये सब सबमिट हो चुका था। इक्कीस तारीख को एसओ ऑफिस में मेरा पासपोर्ट पहुंच चुका था। ओके दोस्तों, और देन तीन दिन के अंदर डिलीवर मेरे आज हाथ में मेरा पासपोर्ट है। अब दोस्तों ये आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से आप अप्लाई करने के बाद आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट सारे सही होने चाहिए आपके पास, यानी कि आप अपना आधार कार्ड लेके जा सकते हैं और आपके टेंथ की मार्कशीट या ट्वेल्थ की मार्कशीट इन केस अगर आपके पास है तो, और आधार कार्ड आपका एक तरीके से एड्रेस प्रूफ हो जाएगा, और एक पैन कार्ड अगर आप लेके जा सकते हैं, है आपके पास तो वो लेके जा सकते हैं, या फिर उसके अलावा कुछ और है, गैस का बिल वगैरह वो लेके जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस है वो लेके जा सकते हैं। दो डॉक्यूमेंट तो होने ही चाहिए। और ध्यान रखिएगा फ़ोटो स्टेट नहीं चलेगी, फ़ोटो स्टेट्स के अलावा आपके पास होने चाहिए आईडी वैलिड प्रूफ। ओके दोस्तों, तो बहुत amazing तरीके से आपका पासपोर्ट जो है बहुत जल्दी आपके हाथ में आ जाएगा। ओके दोस्तों, आपको ये सारे स्टेप करने होंगे। ओके दोस्तों, नियर बाय पुलिस स्टेशन में नियर बाय आपका जो भी अपॉइंटमेंट जहाँ पे आप, आपकी होती है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, और जो भी शहर में आपका आपको स्लॉट मिलता है वहाँ पे जाके आप अगले ही दिन जाके ये सारे डॉक्यूमेंट जमा कर दीजिए। बीस दिन के अंदर आपका पासपोर्ट आपके हाथ में आ जाएगा। ओके दोस्तों, और अगर आपको आपका स्टेटस ट्रैक करना है तो स्टेटस ट्रैकर पे जा सकते हैं, एप्लीकेशन स्टेटस वगैरह चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप अपना फाइल नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और ट्रैक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अपॉइंटमेंट अवेलेबिलिटी के लिए आप यहाँ पे जा सकते हैं, appointment availability near by office वगैरह आप सारे देख सकते हैं कौन कौन से नियर बाय ऑफिस हैं आपके। ओके दोस्तों, सारी चीज़ मैंने बता दी है। और ध्यान रखिएगा, पुलिस वेरिफिकेशन के लिए आपके पास जब आएगा तो हो सकता है उसके लिए आपको कुछ चार्ज पे करना पड़े, तो वो चार्ज पे करने में नाटक मत कीजिएगा। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि चार्ज हम पे नहीं करेंगे, लेकिन वो चार्ज पे करना ही पड़ता है, क्योंकि भाई ये इंडिया है, यहाँ ऐसा ही होता है। ओके दोस्तों, तो पुलिस वेरिफिकेशन के लिए जो भी आपको दिक्कत होती है वो आप पे कर देंगे चार्ज, और तभी आपका जो पासपोर्ट है वो आपका एक्सेप्ट होगा। हो सकता है माइट भी वो कैंसिल करते हैं। कुछ लोग अच्छे होते हैं जो आप अगर पैसे नहीं भी देते हैं तो भी वहाँ पे जाके वो आपका एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन आपको ऐसा करना है, जैसे पुलिस वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाए, आपको ये शो करना, आप ये दिखा दीजिएगा कि आप एक स्टूडेंट हैं, तो हो सकता है आपसे कुछ चार्ज कम लिया जाए। ओके दोस्तों, तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है, मैंने शेयर किया है अपना जो भी एक्सपीरियंस हुआ है, आप भी शेयर कीजिएगा अगर आपने पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया है तो। और कोई दिक्कत आती है तो हमें बताइएगा, यहाँ से जाके आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है मैंने एक्सपीरियंस जो शो किया है, अपना शेयर किया है, वो आपको पसंद आया होगा। आप भी शेयर कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको ज़रा सी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।